शहर कालका और आसपास बुखार के मामले थमने का नाम नहीं ले रहे। 25 मामले आए बुखार के। स्वास्थ्य विभाग कालका ने एक को नोटिस जारी किया। शहर कालका में और आसपास के एरिया में बुखार के मामले थमने का नाम नहीं ले रहे हैं। कालका शहर में आए दिन बुखार के मामले बढ़ते जा रहे हैं। मंगलवार को 25 मामले बुखार के आए थे, जिनमें से 20 का सीबीसी टेस्ट लिया गया। वहीं डेंगू बीमारी से बचाव के लिए स्वास्थ्य विभाग कालका घर घर जाकर लोगों के पानी को चेक कर रहा है और डेंगू लार्वा मिलने पर पानी फिंकवाने और लोगों को सतर्क रहने की अपील भी की जा रही है। उपमंडल कालका हॉस्पिटल के एसएमओ डॉक्टर राजीव नरवाल ने बताया कि स्वास्थ्य निरीक्षक संदीप कुमार की सुपरविजन में सोर्स डिटेक्शन की टीमें लगातार कार्य कर रही हैं। विभाग की टीमें अलग अलग घरों और कॉलोनियों में जाकर लोगों के घरों में एकत्रित पानी को चेक कर रही है। वहीं बसंत विहार, खिला कॉलोनी, रामनगर सहित अन्य जगहों पर विभाग की टीमें लोगों के घरों में चेकिंग कर रही हैं। विभाग के अनुसार अभी तक एक की मौत डेंगू से हुई है। स्वास्थ्य विभाग की टीमों ने कहा कि पानी को एक या दो दिन तक स्टोर करके रखें, अन्यथा इन खड़े पानी में डेंगू मच्छर का लार्वा पैदा हो सकता है। यहाँ हॉस्पिटल में आने वाले मरीजों की जांच भी की जा रही है। गौरतलब है कि गत महीने बरसातों में रहस्यमयी बुखार के बाद कई लोग अपनी जान गंवा चुके थे। वहीं शहर में सैकड़ों लोग डेंगू की चपेट में भी आए थे, जिसके बाद स्वास्थ्य विभाग कालका काफ़ी अलर्ट हो चुका है और लगातार टीमें लोगों के घरों में जाकर सर्वे कर रही है।